डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं सेट नंबर पाँच, अंतिम सेट है। इससे पहले आपके चारों सेट्स कंप्लीट करा दिए गए हैं हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। और वीडियो के एंड में इसी स्क्रीन पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, प्लेलिस्ट पे टच कर देना तो आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। वीडियो के एंड स्क्रीन पे आपको सब कुछ मिलेगा। तो यहाँ पर जो पहला पांचवा सेट है, इसका पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक लिखें और क्या यह चालक की लंबाई पर निर्भर करता है, जो कि चौथे सेट में भी ये पूछा था इसने, चालक की लंबाई पर निर्भर करता है क्या? तो हमने बताया था कि ये लंबाई पे, क्षेत्रफल पे निर्भर नहीं करता, क्योंकि ये प्रतिरोधकता खासियत है मटेरियल की, यानी कि ये मटेरियल के ऊपर लागू होता है। अगर आयरन है तो आयरन के हिसाब से प्रतिरोधकता होगी, अगर आपका चांदी है, सिल्वर है, एल्युमिनियम है तो उसके हिसाब से अलग अलग होगी, लेकिन लंबाई से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, चाहे तीनों मटेरियल की लंबाई सेम हो या अलग हो, केवल मटेरियल पे डिपेंड करता है। प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक जो है ओम मीटर होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना कि ओम मीटर होता है और यह चालक की लंबाई पे निर्भर नहीं करता। तो SI unit of resistivity is ohm metre and it does not depend on the length of a conductor, ठीक है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है, घरेलू विद्युत परिपथों में स्रोत के साथ समांतर क्रम में विद्युत उपकरण को जोड़ने के दो लाभ आपको लिखने हैं, ठीक है। तो देखिए, write two advantage connecting electrical devices in parallel with the source in domestic electrical circuit. तो अगर हम इसको पैरेलल सीरीज में रख, पैरेलल में रखते हैं तो क्या होता है, प्रत्येक उपकरण को जो है पूर्ण वोल्टेज मिलता है और उसके बाद में अगर कोई आपका उपकरण बंद या ख़राब हो जाएगा तो अन्य उपकरण जो है चालू रहेंगे। अगर सीरीज़ में कर देंगे तो एक उपकरण अगर ख़राब हो जाता है तो दूसरा उपकरण नहीं चलता है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, दो इस तरह से इसका लाभ है। उसके बाद में ऐसे दो धातुओं के नाम बताने हैं जिसे हथेली पर रखते ही पिघल जाते हैं। तो गैलियम और सीजियम, ये दो ऐसी धातुएं हैं जो हथेली पर रखते ही पिघल जाती हैं। क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक संकलन अभिक्रिया दर्शाते हैं? तो यहाँ पे यौगिक जो आपको चार दे रखे हैं और जो असंतृप्त, असंतृप्त जो टाइप अपने कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन्स होते हैं वही संकलन अभिक्रियाएं दर्शाते हैं, जिसमें आपका C H C three H six है और सी टू एच टू है, यानी कि प्रोपीन है और एसिटिलीन जो है, ये दोनों दोनों असं, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, अनसेचुरेटेड है और यही जो है आपको क्या दिखाएंगे, संकलन अभिक्रिया। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, अनुवांशिकता से क्या समझते हैं? तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा माता पिता के शारीरिक या मानसिक गुण जो है संतान तक पहुंचते हैं, अनुवांशिका अनुवांशिकता कहलाती है। तो ये ध्यान रखना आपको, क्या कहलाती है, इनहेरिटेंस उसी को कहते हैं। By pros the process by which a physical और mental qualities of a parent are passed on the offspring. उसके बाद नेक्स्ट जो सिक्स्थ क्वेश्चन है, ओजोन परत की क्षति के लिए कौन से रासायनिक पदार्थ उत्तरदायी हैं? तो देखिए मुख्य पदार्थ जो उत्तरदायी है वो C H C F C है, जिसको हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन बोलते हैं। इसके अलावा अतिरिक्त गैसें हैं, मेन तो आपको ये लिखना ही लिखना है, ठीक है। इसके अलावा आप मेन गैसेस तो यही है।
और इसके अतिरिक्त जो गैसेज में हाइड्रोनॉक्स, हाइड्रोजन ऑक्साइड आ सकता है, मीथेन आता है और भी बहुत सारे गैसेज है। तो मेन तो आपको क्लोरोफ्लोरोकार्बन लिखना ही है। उसके बाद में उपार्जित लक्षण किसे कहते हैं, तो वैसे विशेष लक्षण, विशेष, ठीक है, वैसे विशेष लक्षण यानी स्पेशल ट्रेट्स को जिसे कोई जीव जो है अपने जीवन काल में अर्जित करता है, उपार्जित लक्षण कहलाते हैं। यानी कि जो स्किल वो गेन करता है, जो वो ट्रेट्स वो गेन करता है अपनी ज़िंदगी के दौरान, उनको हम उपार्जित लक्षण कहते हैं। और जो लक्षण उसके साथ आते हैं उसके परिवार के द्वारा, वो तो अनुवांशिक होते हैं, आप जानते हो। उसके बाद सेक्शन बी है, एक धारावाही वृत्ताकार कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र किस तरह प्रभावित होगा जब, पहला क्वेश्चन इसमें पूछा गया है, कुंडली में विद्युत धारा बढ़ाया जाए, तो कुंडली में विद्युत धारा बढ़ाने से चुंबकीय क्षेत्र भी बढ़ जाता है। यानी कि जो है आपका क्या होगा, इंक्रीज करोगे करंट इन द कॉइल तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। दूसरा जो इसमें पूछा है, कुंडली में वर्तमान विद्युत धारा की दिशा उलट दी जाए, तो अगर हम करंट जो फ्लो हो रहा है अगर उसके डायरेक्शन को चेंज कर देंगे तो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी चेंज हो जाएगी। यानी कि वो जिस तरफ से घूम रहा था या जिस तरफ से जा रहा था उस तरफ से वापस वो रिटर्न होने लग जाएगा, उल्टा घूमने लग जाएगा, ठीक है। उसके बाद तीसरा जो पार्ट पूछा गया है, कुंडली में फेरों की संख्या में वृद्धि की जाए तो, और एक कुंडली में अगर फेरों की संख्या वृद्धि कर देंगे तो चुंबकीय क्षेत्र जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा, उसमें वृद्धि हो जाएगी, ठीक है। अब आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वोल्ट मीटर और ए मीटर में आपको अंतर बताना है। देखिए एमीटर जो है ये धा, विद्युत धारा को नापता है और वोल्ट मीटर जो है विभवांतर को नापता है। एमीटर का प्रतिरोध जो है कम होता है जबकि वोल्ट मीटर का प्रतिरोध जो है रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है। एमीटर जो है श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो इस तरह से तीन डिफरेंसेस हमने देखे और यही तीन डिफरेंसेस मैंने यहाँ पर आपको इंग्लिश में लिख के बताए हैं। जो वहाँ हिंदी में बताइए वही चीज़ मैंने यहाँ पे इंग्लिश में आपको समझाया है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, थर्मिट अभिक्रिया क्या है और समीकरण सहित समझाना है और इसका उपयोग कहाँ किया जाता है। देखिए कुछ अब विस्थापन अभिक्रियाएं जो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस होती हैं वो बहुत ज़्यादा ऊष्माक्षेपी होती हैं, यानी कि जब उनको ट्रीट कराते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है ऊष्मा की मात्रा निकलती है और इतनी मात्रा अधिक होती है कि धातुएं जो है वो गलित अवस्था में प्राप्त होती हैं कि मैं यानी कि जो उसमें धातु मिलती है वो कैसी होती है, मोल्टेन स्टेट में होती है, गल जाती हैं, ठीक है। इस प्रकार की अभिक्रिया को हम थर्मिट अभिक्रिया कहते हैं। थर्मिट अभिक्रिया का एग्जाम्पल जो है आप देखोगे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का, ये सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में ही थर्मिट अभिक्रिया होती है, डबल डिस्प्लेसमेंट में नहीं होती है। तो यहाँ पे आयरन ऑक्साइड को जब एल्युमिनियम से ट्रीट कराते हैं तो एल्युमिनियम ऑक्साइड देता है ये, और आयरन जो है विस्थापित होकर के अलग हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर इसका उपयोग जो है रेल की पटरियों और मशीन के पुर्जों की दरारों को जोड़ने के लिए किया जाता है। और इस अभिक्रिया का थर्मिट वेल्डिंग, ये थर्मिट वेल्डिंग ही की जाती है जो पटरी वगैरह का जोड़े जाती है, तो इसको आप अलग से लिख सकते हैं, ठीक है। थर्मिट वेल्डिंग में किया जाता है। तो यहाँ पर लिखा है हमने joining railway track and machine parts और and use in thermite welding.
उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भौतिक एवं रासायनिक गुणों के आधार पर एथेनॉल और एथेनोइक अम्ल में आप अंतर कैसे करेंगे? तो सबसे भौतिक गुण की बात करते हैं तो एथेनॉल की जो है मधुर गंध होती है और एथेनोइक अम्ल की जो है गंध है ना वो बहुत खतरनाक होती है, ऐसा लगेगा जैसे कि गले में कुछ फंस गया, नीचे नहीं जाएगा, ठीक है। उसके बाद में एथेनॉल का जो गलनांक है एक सौ छप्पन केल्विन होता है और एथेनोइक का गलनांक 290 केल्विन होता है। और इसके बाद में हम फिजिकल प्रॉपर्टी की, इसको इंग्लिश में फिजिकल प्रॉपर्टी में मैंने लिखा है, ठीक है। भौतिक गुण तो हमने हिंदी में देख लिया, यही चीज़ मैंने इंग्लिश में बताई है। और नीचे जो रासायनिक गुणों की बात करें तो एथेनॉल जो है लिटमस विलय विलयन का जो रंग नहीं बदलता है, इस ये लिटमस के रंग को वैसे ही छोड़ देते हैं, जबकि एथेनॉइक अम्ल जो है नीले लिटमस को लाल कर देता है। और सोडियम से क्रिया करके जो है ये एथेनॉइक, एथेनॉल जो है H two gas, hydrogen gas देता है, जबकि एथेनॉल, एथेनॉइक अम्ल जो है ये गर्म, मतलब उससे अभिक्रिया करता ही नहीं है, ठीक है। तो ये इसकी प्रॉपर्टीज़ हो गई आपकी केमिकल प्रॉपर्टीज़, तो इस तरह से आपको लिखना है। इसके बाद जो बारहवां क्वेश्चन है, वे कौन से तरीके हैं जिनके द्वारा एक विशेष लक्षण वाले व्यष्टि जीवों की संख्या में समस्त संख्या समष्टि में बढ़ जाती है। तो देखिए कौन कौन से वेज हैं डिफरेंस। तो पहला है प्राकृतिक चयन के माध्यम से, यानी कि समय के दौरान लाई गई विविधताओं से भी इनकी जो है संख्या बढ़ सकती है। अनुवांशिक बहाव द्वारा, यानी कि अनुवांशिकता चल रही है, यानी किसी जनसंख्या में कुछ जीनों की आवृत्ति में आकस्मिक परिवर्तन से जो है ये बढ़ जाएगी। उत्परिवर्तन द्वारा, यानी कि आपका जो म्यूटेशन है उसके द्वारा, और कुछ पीढ़ियों की अवधि के दौरान भोजन की उपलब्धता में अगर कमी ज़्यादा होती है तो उससे भी जो है इनकी समष्टि संख्या बढ़ सकती है। तो ये चार जो है मेन इंपॉर्टेंट कॉजेज़ हैं जो इसको बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स जो आंसर यहाँ से लिखेंगे अपना, ठीक है, वही चीज़ यहाँ पे समझाई गई है। इसके बाद तेरह नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें क्या है, यदि हमारे द्वारा उत्पादित सारा कचरा जैव निम्नीकरण हो तो क्या हम, हम इनका हमारे पर्यावरण पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, और पड़ेगा तो क्या? तो समझाते हैं, देखिए, यदि हमारे द्वारा उत्पादित सारा कचरा जैव निम्नीकरण हो तो इसका हमारे पर्यावरण पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा, नेगेटिव मतलब कुछ गलत नहीं होगा, सही होगा। जैव निम्नीकरण कचरा जो है अपघटित हो जाता है, लेकिन बहुत समय तक पड़े रहने के कारण जो है बदबू और बीमारियां भी पैदा करता है। जो कचरा जल्दी अपघटित हो जाते हैं उससे पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं होता, जैसे कि सब्जियों का कचरा, इससे खाद के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है और, और इससे मिट्टी की उर्वरकता जो है वो बढ़ती है और पर्यावरण में कोई प्रदूषण नहीं फैलता। इसको हमने नीचे लिखा है, आप यहाँ से इसको गेन कर सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स। अब आते हैं हम चौदह नंबर क्वेश्चन पे। ध्यान रखना है कि ये वीडियो जैसे ही खत्म होने वाला होगा, पूरी प्लेलिस्ट आपके सामने होगी, जिसमें आपके हिंदी के पांचों सेट, हिंदी ए के पाँचों सेट, हिंदी बी के पाँचों सेट और इंग्लिश के पाँचों सेट और उसके अलावा साइंस के पाँचों सेट और सोशल साइंस के पाँचों सेट सारे अवेलेबल हैं। अब आपका मैथ्स के लिए बहुत रेयर कमेंट आ रहे हैं, तो मैथ्स का भी हम इसी तरह से नॉर्मली जब तक आपके कमेंट नहीं आएंगे उसको सॉल्व नहीं करेंगे जल्दी से। तो आप लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कमेंट करिए मैक्सिमम, ताकि आपके मैथ्स के पेपर, पेपर को सेट वन ही सॉल्व किया है मैंने, उसके बाद कमेंट जो है आपके लोगों के नहीं आए थे। हो सकता है आप लोग मैथ्स में जो है आप खुद कर रहे हैं तो अच्छी बात है, मुझे भी बहुत सारा काम है और जो है ट्वेल्थ के कमेंट ज़्यादा आ रहे हैं तो उनके सॉल्यूशंस को करने हैं। यहाँ पर जो है विकास के संबंध में स्थापित करने में, मतलब विकास में संबंध स्थापित करने में जीवाश्म का क्या महत्व है, तो देखिए जीवाश्म प्राचीन समय में पाए जाने वाले जीवों के संरक्षित अंग या चट्टानों पर उनकी छाप होती है। उनका अध्ययन यह हमें समझने में सहायता करता है कि भूतकाल में किसी किस प्रकार के जीव जंतु पृथ्वी पर विद्यमान थे, वे किस प्रकार आज के जीव जंतुओं के समान हैं या उनसे भिन्न हैं। ये समानताएं या विभिन्नताएं हमें यह समझने में सहायता करती हैं कि जीवों के कौन से समूह एक दूसरे के निकट संबंधी है और कौन से समूह एक दूसरे से बहुत दूर हैं, तथा कौन से समूह यानी कि जीव दो समूहों को जोड़ने का काम भी करते हैं। इन संबंधों का विकासीय संबंध की संज्ञा देते हैं। ठीक है, तो इन संबंधों का जो है, इन संबंधों को वो विकासीय संबंध की संज्ञा देते हैं या विकासीय संबंध के बारे में बताते हैं। तो इस तरह से जीवाश्म के बारे में हम डिटेल बताएंगे, इस तरह से ये मदद करते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको इंग्लिश में लिखा है, आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट यहाँ से नोट कर सकते हैं। आते हैं सी सेक्शन में। सी सेक्शन में आपसे पूछा गया घरेलू परिपथों में बिजली के खतरे पैदा करने वाले तीन कोई दो परिस्थितियों को व्याख्या करनी है। तो कोई दो क्या, आप देखो खराब बिजली के तार और खराब वायरिंग होगी, ये एक जो है आपको क्या करेगी, परिस्थिति बेकार हो जाएगी बिजली के द्वारा जो खतरा पैदा हो सकता है। दोषपूर्ण स्विच हो, प्लग तार हो, ये भी आपका जो है एक खतरा पैदा करेगा। बिजली में आग लगने पर की घटना है और उस पर पानी डालोगे तो ये तो खतरों, खतरों का <laughs> खतरों को बुलाना हो गया, ठीक है ना। तो ये काम नहीं करना होता है। यही चीज़ मैंने यहाँ पे इंग्लिश में समझाई है। इसके बाद इसके दूसरे पार्ट में है इलेक्ट्रिक मोटर और जनरेटर के बीच में दो प्रमुख अंतर आपको बताने हैं। हमने यहाँ पे तीन तीन अंतर लिखे हैं। इलेक्ट्रिक मोटर जो है ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है, जनरेटर जो है यांत्रिक को विद्युत में परिवर्तित करता है, ठीक है। इसके बाद में इलेक्ट्रिक मोटर जो है फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम पे काम करता है और ये वाला दाएं हाथ के नियम पे काम करता है। विद्युत मोटर को, जो इलेक्ट्रिक मोटर है, इसको विद्युत के कारण ये चलती है, यानी कि इसको विद्युत सप्लाई चाहिए, और जनरेटर जो है इसके द्वारा तो विद्युत उत्पन्न किया जाता है, ठीक है, इसको विद्युत नहीं देते ये, बल्कि हमें विद्युत देता है। तो इस तरह से ये तीनों कारण मैंने इंग्लिश में भी बताए, यहीं पे लिख दिया सारणीबद्ध करके, तो आप यहाँ से इसको नोट कर सकते हैं, आसानी से याद हो जाएगा, बहुत सिंपल चीज़ें बताई हैं मैंने। इसके बाद में दिए गए परिपथ आरेख में आर वन, are to और आर थ्री देखिए समांतर क्रम में ना होकर के श्रेणी क्रम में है, यानी कि लाइन से लगे हुए हैं।
छः वोल्ट की बैटरी है तो हमें इस प्रतिरोधों का जो मान दे रखा है दो ओम, चार ओम और छः ओम है तो इन्हें छः वोल्ट की बैटरी से संयोजित किया गया है। इसमें ये नहीं बताया कि कौन सा क्रम है, लेकिन हम देख करके चित्र को बता सकते हैं कि आपका श्रेणी क्रम में है, यानी सीरीज़ में है। अब यहाँ पर जो है एक पार्ट आपको निकालना है कि परिपथ का कुल प्रतिरोध, टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा, परिपथ में प्रवाहित कुल विद्युत धारा यानी I current कितना होगा, और प्रत्येक प्रतिरोध में जो प्रवाहित आई मान यानी कि धारा का मान है वो कितना होगा। तो तीनों चीज़ें निकालते हैं। सबसे पहले जो दिया गया है हमारे को, हमने मान लिया आर वन है टू, are to four और आर थ्री सिक्स ओम है, जो कि क्वेश्चन में दिया गया है दो, चार और छः ओम। और वोल्ट जो है हमारा कितने वोल्ट की बैटरी है, छः वोल्ट की, तो ये हमारे को विभवांतर दे रखा है सिक्स वोल्ट। अब यहाँ पर जो है कुल प्रतिरोध, टोटल रेजिस्टेंस, तो हमें पता है कि ये पूरा का पूरा जो सर्किट है ये सीरीज में है आपका, यानी कि श्रेणी क्रम में है, तो total R T, R T मतलब टोटल रेजिस्टेंस, शॉर्ट फॉर्म में आर टी है ना। टोटल रेजिस्टेंस हो गया R one plus R two plus R three, यानी कि दो प्लस चार प्लस छः, यानी कि टोटल हो गया बारह ओम, ठीक है। अब इसके बाद में विद्युत धारा जो है हमें निकालनी है, आई का मान पूछा है उसने दूसरे क्वेश्चन में, तो आई होता है हमारा we upon में आर, वी हमारे को छः दे रखा है, आर अभी अभी आपने देखो बारह निकाला है, तो छः बटे बारह, तो ये हो जाएगा एक बटे छः, ठीक है ना, सॉरी ये आपका एक बटे दो होगा, ठीक है, एक मिनट इसको सही कर देते हैं। तो हमारे पास आई का मान we upon are है छः बटे बारह, यानी कि वी कितना है, अभी अभी हमने देखा क्वेश्चन में यहाँ पे छः दे रखा है, तो वी का मान छः रखा और आर का मान जो है वो हमारे पास टोटल कितना है बारह, तो ये हो गया बारह, छः बटे बारह, तो ये हो गया एक बटे दो, और एक बटे दो को डिवाइड करोगे तो जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर जो है इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है, हमने करेक्ट कर दिया इसको। अब इसके बाद में सी पार्ट जो पूछा गया, प्रत्येक प्रतिरोध में धारा कितनी बह रही है, यानी करंट इन ईच कंडक्टर। तो देखिए I one are one के लिए ले लेंगे, आई टू are to के लिए लेंगे और I three are three के लिए ले लेंगे। तो हमारे पास धारा जो है अलग अलग मिलेगी। अगर ये रेजिस्टेंस सारे एक जैसे होते, यानी कि ये जो resistance R one, R two और आर थ्री, इन सभी में धारा दो ओम, दो ओम, दो ओम बहती, या चार ओम, चार ओम, चार ओम बहती, या छः ओम, छः ओम, छः ओम बहती, सब में अगर समान प्रतिरोध रहता तो इसमें करंट बिल्कुल समान होता। लेकिन अभी धाराएँ आपकी अलग हो जाएंगी क्योंकि प्रतिरोध सभी का अलग अलग है, इसीलिए यहाँ पर जो है प्रतिरोध अलग अलग निकालना पड़ेगा। तो I one, आई बराबर we upon are होता है, ये फॉर्मूला हमें पता है, आई बराबर we upon are होता है। तो हमें I one निकालना है क्योंकि आर वन के लिए निकाल रहे हैं, तो I one, I one कर देंगे, आर वन कर देंगे, आर वन की वैल्यू दो दे रखी है तो छः बटे दो, और दो से काटोगे तो दो या छः, यानी कि टू थ्री ज़ा सिक्स, तो थ्री एम्पियर जो है इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद में we upon are to, तो यहाँ पे वी आपको छः ही है और are to जो है चार ओम है आपको, तो छः बटे चार को करोगे आप दो से, तो दो या छः और दो दूनी चार, यानी तीन बटे दो आएगा, और इसको डिवाइड करोगे तो वन पॉइंट फाइव एम्पियर आ जाएगा। और इसके बाद में आर थ्री वी अपॉन में आर थ्री, यानी कि आपको वी कितना है छः है और आर भी आपका आर थ्री जो है सिक्स है, तो सिक्स बाई सिक्स यानी कि वन एम्पियर जो है आ गया। तो इस तरह से आप देखोगे कि I one तीन ampere, I two one point five ampere और I three one ampere जो है हमारा आंसर आ गया। अगले क्वेश्चन सत्रहवें क्वेश्चन की बात करें धातु तथा अधातु में भौतिक गुणों के आधार पर अंतर बताना है। ध्यान रखना है कि आपको रासायनिक गुणों के अंतर भी पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर घुमा सकता है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे धातु है और अधातुएं सामने लिखी हुई हैं। यहाँ पे पारे को छोड़कर सभी धातुएं जो धातुएं जो है वो ठोस अवस्था में पाई जाती हैं और उसके अलावा अधातुएं जो है वो ठोस, द्रव्य और गैस तीनों अवस्थाओं में पाई जा सकती हैं। धातुओं में एक विशेष चमक पाई जाती है और इसमें कोई विशेष प्रकार की चमक नहीं होती है ग्रेफाइट को छोड़कर। अधिकतर धातुएं जो है विद्युत ऊष्मा के सुचालक होती हैं और जो अधातुएं हैं ऊष्मा और विद्युत की कुचालक होती हैं ग्रेफाइट को छोड़ करके। एक चीज़ जो है इसमें ये है, जैसे कि इसमें ग्रेफाइट है और इसमें पारा होता है, ठीक है। और <clears throat> धातुएं अधातुवर्ती और तन्य होती हैं और ये भंगुर होती है। भंगुर मतलब गिरने पे टूट जाएंगी, बिखर जाएंगी। और ये समान समानता कठोर होती हैं। इसमें इसमें समानता जो है कठोर होती है, या बोल सकते हैं कि ये कठोर होती हैं, बाकी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और इसके अलावा बहुत सारे जैसे पांच लिखे, इसमें से चार आपको याद करने हैं, केवल चार आप याद करिए, चार से पाँच याद करिए। यहाँ पर जो है अंतर को आपको यहाँ लिखा गया, चार तीन चार कम से कम याद होने चाहिए। यहाँ पर मेटल्स नॉन मेटल्स के बारे में वही जो चीज़ मैंने ऊपर बताई है वही चीज़ है। मेलेबल होते हैं, ये नॉट मेलेबल होते हैं। यहाँ पे डक्टाइल होती है, नॉट डक्टाइल होते हैं, ये गुड कंडक्टर होते हैं, ये बैड कंडक्टर होते हैं, ये इंसुलेटर्स होते हैं, ये नॉन इंसुलेट सॉरी ये लस्टोरियस होते हैं, चमकदार होते हैं, ये नॉन लस्टेरियस होते हैं। टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है इसमें, इसमें टेंसाइल स्ट्रेंथ लो होती है खिंचाव की, है ना। और इसमें सोनोरस होती है, नॉट सोनोरस होता है, हार्ड होते हैं, ये सॉफ्ट होते हैं, इस तरह से हो गया। अठारहवां नंबर जो क्वेश्चन है, समजात एवं समरूप अंग, समरूप अंगों को उदाहरण देके बताना है। तो देखिए समजात अंग जो होते हैं इसमें होता है अंग जो उत्पत्ति तथा संरचना में समान है तथा कार्य में भिन्न होते हैं, समजात अंग कहलाते हैं। उदाहरण के लिए यहाँ पे हमने पक्षी के, मनुष्य के, मेंढक के दे रखे हैं और यहाँ पे आपको चित्र जरूर बनाना है जब इस टाइप का पेपर क्वेश्चन आए और अंक जो उसमें तीन से ज़्यादा हो तो हमेशा इस टाइप के चित्रों को ज़रूर बना देंगे। थोड़ा सा रफली बनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बनाएंगे ज़रूर। ये भी उसी का एग्जाम्पल है समजात का ही। और समरूप अंग जो है वे अंग जो समान कार्य करते हैं तथा देखने में भी समान हैं, लेकिन उनकी उत्पत्ति और संरचना भिन्न है, समरूप अंग कहलाते हैं। जैसे कि कीट के पंख, है ना, और आपके चमगादड़ के पंख अलग होते हैं, चने और मोटर के जो प्रतान होते हैं वो, तो इस तरह से आप उदाहरण दे देंगे, ये आप डायग्राम बना देंगे, ठीक है। ध्यान रखना है कि डायग्राम जरूर बनाना है। अब इसके बाद में इसको इंग्लिश में यहाँ पे हमने बताया है, तो होमोलोगस क्या होता है वो बता दिया अभी अभी पढ़ के मैंने, उसका एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह से एनालोगस क्या होता है उसको भी यहाँ पे डेफिनेशन दिया गया है और ये रहा उसका एग्जाम्पल। इसके बाद आपका अंतिम क्वेश्चन जो है, कचरा प्रबंध से क्या समझते हैं? तो किसी भी कचरे को सही तरह से निपटाने के लिए उससे संग्रहण, परिवहन और निगरानी और उस पर कुछ खास प्रक्रिया करनी पड़ती है, उसे ही कचरा प्रबंध या अपशिष्ट प्रबंध कहते हैं, ठीक है। एक कचरे को यूं ही नहीं फेंका जाता, उस पर बहुत सारी चीज़ें होती हैं क्योंकि उसके बहुत सारे जो है साइड इफेक्ट होते हैं, तो उसको सही तरह से रखना पड़ता है, सेग्रीगेट करना पड़ता है। देखते हैं आप हॉस्पिटल में कभी गए होंगे तो नीले कलर का अलग होता है, हरे कलर का डस्टबिन अलग होता है, येलो कलर का अलग होता है, रेड कलर का अलग होता है। तो ये सब की सब जो है कचरा कचरा प्रबंध के अंदर आते हैं। और बी पार्ट जो है इसमें पूछा गया कचरा से निपटान की समस्या कम करने में क्या योगदान दे सकते हैं, किन्हीं तीन तरीकों का वर्णन हमें करना है। तो यहाँ पे इंग्लिश के लिए Solution जो है पहला ए पार्ट का लिख दिया है और बी पार्ट जो है ख पार्ट, हम कचरा निपटान की समस्या कम करने में निम्नलिखित योगदान कर सकते हैं। अजैव निम्नीकरणीय पदार्थों का कम से कम प्रयोग करें, जो कि गलते नहीं हैं उनका कम से कम प्रयोग करें। अजैव निम्नीकरण पदार्थ जैसे प्लास्टिक का पुनः चक्रण करें, यानी कि यूज़ कर रहे हैं तो उसको पुनः चक्रण करें, बार बार यूज़ करें उसको, ताकि नया ना लेना पड़े। और खाद का उत्पादन जो है जैव निम्नीकरण कचरे से जैव गैस का उत्पादन, ये दोनों चीज़ें हम कर सकते हैं। उसके अलावा जो है कचरे की मात्रा को भस्मक में जला करके कम कर सकते हैं। और उसके अलावा जो है अजैव निम्नीकरण और जैव निम्नीकरण पदार्थों को अलग अलग कूड़ेदान में डालना, जो कि मैंने अभी बताया कि प्लास्टिक या डस्टबिन जो है आपके इस तरह के होते हैं जिनमें अलग अलग कचरों को डाला जाता है। तो ये है इसका इंग्लिश वर्जन Solution. तो स्टूडेंट यहाँ से जो इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से नोट कर सकते हैं। आपके सामने जो है ये रहा पूरा का पूरा जो प्लेलिस्ट, इसको ज़रूर देख करके आप अपने सारे सॉल्यूशंस को पा सकते हैं। तो देख लीजिए इन प्लेलिस्ट को, और जो वीडियो डिस्प्ले हो रही है सारी की सारी आपके काम की हैं, और ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें या सब्सक्राइब कर लें चैनल को, ताकि कोई भी वीडियो आपसे छूटे ना। Thank you very much, have a good day.